प्राचियन सिद्ध पीट मा बंगला मुखी बन खंडी में हिमानचल की प्रसिद्ध नाटी कलकार कुल्दीब शर्माना मा बंगला मुखी से आशिरवाद लिया मंदिर के महंत रजत गरी ने आदेश अनुसार महंत नी राजकुमारी जी ने उन्हें मा का सुरूप भेट किया पत्रकारों से बात करते वे उन्होंने महामाई का गुणगान किया और बताया कि हाल ही में महामाई की किरपा से पॉलिवुड में हिमाचल की नाटी की प्रस्तुती जल्दी ही आपके सामने होगी वन रकषक फिल्म की सूटिंग भी 15 अक्टूबर से प्रारंब होने वाली है सात में ही यारिया फिल्म भी जल्दी ही आप सभी के सामने आने वाली है सात म stunning ने निवेदन किया कि इस फिल्म को अधिक से अधिक देखे मा बंगला मुखी के प्रांगण में जब उसनके प्रसंचकों को ग्यात हुआ कि माचल में नाटी सत्राज मा के दरवार में आए हैं तो उन्होंने सेलफी लेने का आग रह किया तो उन्होंने भी प्रसंचक को मना नहीं किया आज मुझे शक्ती पीड पगला मुखी माता जी के चर्णम अपना शीष नवाने का शुब अपसर प्राप्ट हुआ पहली बार आज यहां माता जी के चर्णम में शीष नवाया बहुत आशिरवार बहुत ही अच्छा है यहां पे बड़ा स्पून यहां पे आके मिला तो दो लाइड निया को अब बढ़ा हो चीडा थार माईये सोना नदारा तेरे भवनारा भवन बढ़ा ओचीडार माईए सोना दवारा तेरे भवनारा बगना मुखी मैया बढखंडी बस्तिया रम वसे बसुर्माईये सोना दवारा तेरे मंदरारा जय माता थी और यही जहना चाओगा अपने बाले में कि मुझे अभी एक ब्रेक माता रहनी की क्रिपा से वॉलिवुड में मिला और वहां मैं अपने आपको बहुत सुभागे शाली मानता हूँ कि मुझे वहां पर अपनी नाटी जमाच्री नाटी को मैशब करने का मौका मिला और साथी साथ एक हिंदी गाना भी मैंने बाया है और फिल्म का नाम है वन रख्ष है जो कि अभी 15 अक्रूबर्सुट की शूटिंग शुरू हो जाएगी तो ये मेरे लिए बहुत मातारानी के ग्रीपा से मातारानी के शर्फ से आशिवान जब मिला तो तभी ये संबब को हो पाया